Hello friends, welcome back to my channel. So friends, I hope कि आप लोगों ने लास्ट का वीडियो देखा होगा और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा Azure SQL database के बारे में। तो इस वीडियो में जो है मैं आपको बताने वाला हूँ Elastic Pool के बारे में। ओवरव्यू की वीडियो में जो है मैंने आपको बताया था कि तीन टाइप के अपने पास डेटाबेसेस हम बना सकते हैं। एक आपका सिंगल डेटाबेस जो कि मैं लास्ट के वीडियो में बता चुका हूँ, दूसरा Elastic Pool और तीसरा मैनेज इंस्टेंस। Elastic Pool के बारे में मैंने बताया था कि Elastic Pool होता क्या है कि मान लो अभी लेट से एग्जांपल के तौर पे ये पकड़ो कि मेरे पास जो है दो सेपरेट डेटाबेस है, डेटाबेस वन और डेटाबेस टू। ओके, इन दोनों डेटाबेस को मान लो जो इनका परचेजिंग मॉडल है वो मैंने डी टी यू सेलेक्ट किया है, बेसिक वाला चूज़ किया है जो सर्विस टीयर है, और फाइव डी टी यू मैंने दिया हुआ है। इसको भी मैंने जो है सेकंड वाले को भी बेसिक फाइव डी टी यू में दिया हुआ है as per the current workload. मान के चलो कि करंट वर्कलोड जो है मेरा बेसिक फाइव डी टी यू सफिशिएंट है दोनों डे, दोनों डेटाबेसेस के लिए। ओके, अब कल को जो है इन दोनों डेटाबेसेस पे मान लो मेरा वर्कलोड बढ़ जाता है, लेट्स अज्यूम कि वर्कलोड बढ़ गया तो मैं, मैं क्या करूँगा, फाइव डी टी यू से जो बेसिक है ऑब्वियसली उसको स्केल अप करूँगा, जो मेरा डेटाबेस है उसको स्केल अप करूँगा। यानी कि हो सकता है कि मैं बेसिक से अभी स्टैंडर्ड में जाऊँ जहाँ पर मुझे ज़्यादा डी टी यूज़ मिल रहे हों। ओके, तो मैं क्या करूँगा, स्टैंडर्ड में इसको स्केल अप कर दूंगा दोनों डेटाबेसेस को, राइट। मान लो अगेन जो है फिर से जो है मेरे इन दोनों डेटाबेसेस का वर्कलोड बढ़ गया है, तो मैं क्या करूँगा, अब हो सकता है कि मैं इस बार प्रीमियम में जाऊँ, प्रीमियम में मुझे ज़्यादा स्टोरेज मिल रहा है और ज़्यादा डी टी यूज़ मिल रहे हैं, राइट। मैं उस टाइम पे कॉस्ट ध्यान नहीं रखूँगा, मैं ये देखूंगा कि सीक्वल डेटाबेस का जो है मेरा जो वर्कलोड है उस वर्कलोड के हिसाब से मुझे सफिशेंट जो कंप्यूटर रिसोर्सेज हैं, जो डी टी यूज़ है, स्टोरेज है, वो मुझे एलोकेट करना है। तो ऐसे सिनेरियो में आप क्या करोगे, स्केल अप करोगे मैनुअली या फिर आप कोई स्क्रिप्ट से इसको ऑटो स्केलिंग पे रखो। तो क्या होता है जब भी आप स्केल अप या स्केल डाउन करते हो ना, तो वैसे सिनेरियो में क्या होता है कि आपका स्लाइटली जो है कनेक्शंस ड्रॉप होता है। स्लाइटली कनेक्शंस ड्रॉप होता है, होता है क्यों होता है? क्योंकि जब आप स्केल अप करते हो किसी भी सीक्वल सर्वर को, जब डेटाबेस को जब आप स्केल अप करोगे तो कनेक्शंस ड्रॉप होने का रीज़न ये है कि उस टाइम पे वो नए कंप्यूटर रिसोर्सेज बनाता है। यानी कि क्या करेगा, मान लो आपने ये सीक्वल को इसका जो वर्कलोड है बढ़ गया और आपने इसको बेसिक से स्टैंडर्ड में डाल दिया। स्टैंडर्ड में जब भी आप स्केल अप करोगे तो जो कनेक्शंस हैं वो ड्रॉप हो जाएंगे, क्योंकि वो नया कंप्यूटर रिसोर्स बनाएगा नए सर्विस टीयर के हिसाब से। देन उसके बाद जो है वापस से कनेक्शन जो है स्टैब्लिश करेगा इस, अ, कंप्यूट, अ, जो रिसोर्स है उसके अगेंस्ट और इस डेटाबेस के अगेंस्ट। तो अभी इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि आपको अलग-अलग दोनों डेटाबेसेस को स्केल अप करना पड़ेगा अगर आपके पास दो अलग-अलग डेटाबेस हैं। तो ऐसे सिनेरियो में, ऐसे सिनेरियो से मिटिगेट करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट एज्योर ने Azure SQL database में एक Elastic Pool का कंसेप्ट लेके आया। Elastic Pool के कंसेप्ट में क्या बोलता है माइक्रोसॉफ्ट कि भाई सिंपल सी बात है, आप क्या करो, आप एक Elastic Pool बनाओ, उस Elastic Pool में आप जो है अपने डेटाबेसेस को आ, इसके अंदर होस्ट करो। यानी कि जैसे ओवर वीडियो ओवरव्यू के वीडियो मैंने बताया था कि Elastic pool is just like कि आपके पास एक physical E S X I server है, उस physical E S I E S X I server का मान लो हंड्रेड जी बी मेमोरी है और उसमें वन टेराबाइट का स्टोरेज है। सी पी यू मान लो आपके पास hundred we C P Us है उसके अंदर। अब आप क्या करते हो, उसके अंदर मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स बना सकते हो। तो मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स को जो कंप्यूटर रिसोर्सेज चाहिए होते हैं, रैम हो गया, स्टोरेज हो गया, वो आप कहाँ से लेते हो? वो E S X I host से ही उस उसको शेयर करता है। मतलब E S x I host के जो आपके रिसोर्सेज हैं, कंप्यूटर रिसोर्सेज, उनको आप शेयर करते हो मल्टीपल वर्चुअल मशीन के साथ। अब मल्टीपल वर्चुअल मशीन आप उतना ही बना सकते हो जितना कि उस ई एस एक्स आई होस्ट के कंप्यूट रिसोर्स की रिसोर्सेज की कैपेसिटी रहेगी, राइट। सेम वे में Elastic Pool का भी एक लिमिटेशन है, लिमिटेशन नहीं कहूँगा बट ये कहूँगा कि इसकी कैपेसिटी है कि अगर आप बेसिक चूज़ करते हो तो आपको कितना मिनिमम डी टी यू मिलेगा। लेट से मैंने बेसिक चूज़ किया, Elastic Pool बनाया जिसमें मुझे 50 डी टी यूज़ मिलते हैं। अब मैं क्या करूँगा, इन डेटाबेसेस को, दोनों डेटाबेसेस को उठा के मैं क्या करूँगा, Elastic Pool में कॉन्फ़िगर करूँगा। यानी कि बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप डेटाबेसेस को Elastic Pool में तभी डालो जब भी आप डेटाबेस बना रहे हो। उसी टाइम पे आप डिसाइड करो कि आपको सिंगल डेटाबेस चाहिए या फिर आपको Elastic Pool में चाहिए। Elastic Pool में क्या होता है कि अभी लेट से ये डेटाबेस वन और डेटाबेस टू मैंने यहाँ पर Elastic Pool में कॉन्फ़िगर कर दिया। अब क्या होगा, इसका मान लो Elastic Pool का जो कंप्यूटर सोर्स है, सर्विस टीयर है, मान लो उसमें आपको 50 डी टी यू मिल रहा है। तो अब क्या होगा, इन दोनों डेटाबेसेस को आप, आपको मैनुअली या किसी भी ऑटोमेशन से आपको ऑटो स्केल करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके जो दोनों डेटाबेस सर्वर रहेंगे वो आपकी Elastic Pool में पड़े रहेंगे। तो अब Elastic Pool क्या चेक करेगा कि भाई मेरे इन दोनों डेटाबेसेस में कौन से डेटाबेस का वर्कलोड ज़्यादा है, जिसका वर्कलोड ज़्यादा रहेगा उसको वो उसमें से जो डी टी यूज़ बैलेंस रहेंगे उस डी टी यूज़ में से उसको एलोकेट कर देगा। सेम वे में मान लो इस डेटाबेस को वर्कलोड ज़्यादा है और इसका भी 5 डी टी यू है, इसको ज़्यादा डी टी यूज़ की ज़रूरत है, ज़्यादा कंप्यूट रिसोर्सेज की ज़रूरत है, तो Elastic Pool क्या करेगा, उस डेटाबेस को, उस पर्टिकुलर डेटाबेस को वो उतने रिसोर्स वर्कलोड के हिसाब से या डिमांड के हिसाब से उतने डी टी यूज़ एलोकेट कर देगा। सेम वे में अगर मान लो बाद में लेट से ऑफ बिजनेस आवर्स में इस डेटाबेस का वर्कलोड कम हो जाता है तो क्या करेगा, वापस से वो D T Us scale down कर देगा। मतलब वो जितने डी टी यूज़ इसको एलोकेट किए थे वर्कलोड के टाइम पे या बिजनेस आवर्स के टाइम पे, ऑफ बिजनेस आवर्स में वो डी टी यूज़ कम कर देगा, रिसोर्सेज कम और ज़्यादा करेगा as per the SQL database के डिमांड के ऊपर या उनके वर्कलोड के ऊपर। ओके, I hope कि ये Elastic Pool का कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब इसका जो है डेमो चलते हैं। तो मैं पोर्टल पे जाता हूँ और अगेन जो है मैं यहाँ पर सीक्वल डेटाबेस पे जाता हूँ। सीक्वल डेटाबेस पे जाऊँगा, क्रिएट पे क्लिक करता हूँ।
क्रिएट पे क्लिक करने के बाद मैं अपना रिसोर्स ग्रुप चूज़ करता हूँ और एक डेटाबेस के नाम देता हूँ। लेट से elastic DB elastic DB zero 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 one, okay. ये मैं डेटाबेस का नाम दे रहा हूँ इलास्टिक डेटाबेस, ओके। सर्वर, ये मेरा पहले लास्ट का जो वीडियो मैंने सर्वर चूज़ किया बनाया था ये वो दिखा रहा है, तो मैं एक नया सर्वर बना लेता हूँ। मैं इसका नाम देता हूँ elastic DB server zero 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 one, okay. यहाँ पर मैं सर्वर एडमिन, सीक्वल सर्वर का एडमिन का आईडी देता हूँ एज्योर एडमिन, और पासवर्ड अपना तो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ही रहता है, India at the rate one से लेकर नाइन तक, तो मैं इसको दे देता हूँ, ठीक है। लोकेशन ईस्ट यूएस में रखता हूँ, ओके पे क्लिक करता हूँ। अभी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा want to use SQL elastic pool, मैं कहता हूँ यस। मैं यहाँ पर जैसे ही यस करूँगा बोलता है ठीक है आप एक ना पूल बनाओ, एक ग्रुप बनाओ। तो मेरे पास अभी कोई पूल नहीं है, मैं क्रिएट न्यू पे क्लिक करता हूँ, मैं कहता हूँ elastic pool zero zero one, okay okay पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर मुझे कंप्यूट प्लस स्टोरेज चूज़ करने के लिए बोलता है, तो लेट से मैं यहाँ पर बेसिक डेमो के लिए बेसिक ही चूज़ करता हूँ। तो बेसिक में अगर आप मैं जाता हूँ तो देखो यहाँ पर मुझे ई डी टी यूज़ मिल रहे हैं मिनिमम 50। तो लास्ट का वीडियो जो आपने देखा होगा उसमें और इसमें आपको डिफरेंस पता चल गया होगा कि यहाँ पर एक तो जो है ई डी टी यूज़ है। ई डी टी यूज़ का मतलब क्या होता है, इलास्टिक डेटा ट्रांजैक्शन यूनिट्स, तो जिसमें आपको मिनिमम 50 डी टी यूज़ है। अगर मान लो मैं एक पूल बनाता हूँ 50 डी टी यूज़ का और उसके अंदर मैं ये दो डेटाबेस होस्ट करता हूँ, तो मेरा ये क्या करेगा Elastic Pool, इन दोनों डेटाबेस के डिमांड के ऊपर, इन दोनों डेटाबेस के वर्कलोड के हिसाब से वो जो है उस 50 डी टी यूज़ में से इन दोनों को एलोकेट करेगा इक्वली। यानी कि Elastic Pool क्या करता है, जो इसके कंप्यूट रिसोर्सेज है उसको जो है अंडरलाइंग जो डेटाबेसेस हम होस्ट करेंगे इन डेटा इस Elastic Pool में उनको शेयर करेगा इन दोनों डेटाबेसेस के वर्कलोड के हिसाब से, ओके। तो अभी लेट से मैं जैसे कि डेमो के लिए दिखा रहा हूँ। हाँ, एक चीज़ और, यहाँ पर आपको पर डेटाबेस सेटिंग भी कर सकते हो। पर डेटाबेस का मतलब है कि आप मान लो इसके अंदर, इस Elastic Pool के अंदर दो दो डेटाबेस होस्ट करना चाहते हो, तो आप डेटा पर्टिकुलर डेटाबेस को भी आप यहाँ पर चूज़ आप जो है सेलेक्ट कर सकते हो कि कौन से डेटाबेस को कितने डी टी यूज़ एलोकेट करना है, ओके। तो मैं यहाँ पर पूल सेटिंग्स में जाता हूँ, अप्लाई पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद फिलहाल मैं इसको लोकली रखता हूँ, ये सब एज इट इज़ ही है। यहाँ पर मुझे पब्लिक एंड पॉइंट ही करता हूँ मैं फिलहाल कनेक्शन के लिए। अलाउ एजो सर्विसेज में यस करूँगा, अदरवाइज मैं सीक्वल सर्वर को कनेक्ट नहीं कर पाऊँगा। ऐड करंट अपना मेरा जो ये जो मशीन है डेस्कटॉप, इसका पब्लिक आईपी ऐड करता हूँ मैं। नेक्स्ट पे जाता हूँ, नॉट नाउ करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, फिलहाल सैम्पल के लिए क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पे जाता हूँ, नेक्स्ट पे, और इसके बाद क्रिएट पे। तो यहाँ पर आपको कॉस्ट दिख रहा है 5404 मेरा पर मंथ इसका कॉस्ट आएगा इस Elastic Pool का, क्योंकि इसका जो बेसिक मैंने चूज़ किया मिनिमम 50 डी टी यूज़ मिल रहे हैं मुझे। इस 5400 में मैं मल्टीपल सीक्वल डेटाबेसेस होस्ट कर सकता हूँ। ओके, तो जो कॉस्ट लगेगा मुझे वो कॉस्ट मुझे इस पूरे Elastic Pool का लगेगा, ना कि इन पर्टिकुलर इंडिविजुअल डेटाबेस का लगेगा। ओके, तो इसको डिप्लॉय होने देते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरा जो है डिप्लॉयमेंट सक्सेस हो चुका है। इसने अराउंड 2 से 3 मिनट का टाइम लिया इस Elastic Pool डेटाबेस को कॉन्फ़िगर करने के लिए। अब अपने को चेक करना है तो सीक्वल सर्वर पे जाइए। सीक्वल सर्वर पे जाने के बाद ये देखो इलास्टिक डीबी सर्वर करके मैंने सर्वर सीक्वल सर्वर बनाया था, इस पे जाऊंगा। उसके बाद यहाँ से जो है मैं सीक्वल Elastic Pools पे जाऊंगा। सीक्वल Elastic Pool पे जाने के बाद ये मेरा Elastic Pool का नाम आ गया जो मैंने कॉन्फ़िगर करने के टाइम पे दिया था, और यहाँ पर आपको दिखा भी रहा है कि पर डीबी सेटिंग्स कितना है और प्राइसिंग टीयर कौन सा है। ओके, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखो सीक्वल Elastic Pool आ गया, ये मेरा पूल नेम है। इसमें आपको ये सारी की सारी चीज़ें दिखा रहा है। ओके, अभी इसमें जो है मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें अगर आप कॉन्फ़िगर पे जाएंगे तो कॉन्फ़िगर पे जाने के बाद आपको प्राइसिंग मॉडल दिखाएगा Elastic Pool का कि कौन सा हमने चूज़ किया था, और यहाँ से आप इस Elastic Pool को स्केल अप कर सकते हो as per the workload. Okay, अब मान लो आपको जो है एक और डेटाबेस इस Elastic Pool के अंदर कॉन्फ़िगर करना है, तो यहाँ पर आता है क्रिएट डेटाबेस का। तो मैं क्रिएट डेटाबेस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखो मेरा सब्सक्रिप्शन ये सब अनहाईलाइट हो रखा है, राइट, ये हिडन हो रखा है। यहाँ पर मुझे सिर्फ डेटाबेस का नाम देना है, बाकी ये Elastic Pool आपका ऑटोमेटिकली चूज़ हो गया है। आप यहाँ से बैकअप स्टोरेज रिडंडेंसी चूज़ कर सकते हो। नेटवर्किंग में जाके सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट, ओके, ये अलाउड एक्सेस नो आ रही है, बाय डिफ़ॉल्ट आ रही है, हम चेंज कर सकते हैं सीक्वल सर्वर से। सिक्योरिटी पे जाके आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। एडिशनल सेटिंग में आप अगेन आपको अगर बैकअप से रिस्टोर करना है या सैंपल बनाना है आप वो चूज़ कर सकते हो। टैग में जाके उसके बाद आप वापस से क्रिएट कर सकते हो। तो ये था Elastic Pool का कि आप क्या कर रहे हो कि एक, एक कंप्लीट एक स्टोरेज, स्टोरेज, एक कंप्लीट जो है सीक्वल सर्वर आप बाय कर रहे हो एक तरह से, जिसमें आपने एक पूल बनाया है। उस पूल के अंदर आपने मल्टीपल डेटाबेसेस को होस्ट किया है। मल्टीपल डेटाबेसेस को होस्ट करने के बाद ये दोनों डेटाबेसेस का जो भी वर्कलोड रहेगा, चाहे वर्कलोड कम हो या ज़्यादा हो, उसके बेस पे Elastic Pool क्या करेगा, जो उसका जो सर्विस टीयर है उसके हिसाब से वो इन दोनों या मल्टीपल डेटाबेसेस को अपने रिसोर्सेज को शेयर करेगा या डिस्ट्रीब्यूट करेगा उन उन डेटाबेसेस पे। ओके, तो फ्रेंड्स I hope कि आ, मैंने जो ट्राई किया है आप लोगों के Elastic Pool समझाने के, Elastic Pool के बारे में बताने के लिए, I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। So friends, thanks for watching this video.